यूपी के शाहजहाँपुर में 2 दिवसीय दौरे पर आए सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने पूर्व विधायकों और कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। इस दौरान सपा प्रमुख ने भाजपा पर निशाना साधा और बताया कि सभी सपा कार्यकर्ता पूरी ताकत से लोकसभा चुनाव की तैयारियों में लग जाएं। अपने संबोधन में बताया कि अगर 2024 में भाजपा फिर से सत्ता में आ गई तो लोगों से वोट देने का अधिकार भी छीन लिया जाएगा। ये चुनौतियों का समय है, संविधान खतरे में है। लोकसभा चुनाव को लेकर अभी से पूरी तैयारी करनी जरूरी है और किसी भी हालत में भाजपा को सत्ता में नहीं आने देना है। साथ ही बताया कि अगर चुनाव के दौरान हमारे साथी दूसरे दलों में न गए होते तो ऐसी स्थिति न आती। साथ ही बताया कि जिले से 3-3 मंत्री आते हैं और 9 बार के विधायक और वित्त मंत्री के शहर की हालत हमने देखे। पूरे शहर की सड़कें खुदी हुई पड़ी हुई हैं, गलियों में कूड़े के ढेर लगे हुए हैं। जिस मंत्री के हाथों में खजाने की चाबी हो, उनके शहर का ये हाल है। लखनऊ से शाहजहाँपुर आते समय रास्ते में हर डिवाइडर पर छुट्टा जानवर भी घूमते नजर आए, जो भाजपा के किए गए विकास की तस्वीर को साफ बयां करते हैं। फिलहाल सभी को मिलकर सपा को मजबूत बनाना है। शाहजहाँपुर से Janmat News के लिए राजीव शुक्ला की रिपोर्ट।